नमस्कार दोस्तों, Smart Study with Yash के इस वीडियो में आपका स्वागत है आज हम कुछ RD शर्मा के questions देखने जा रहे हैं Class 10 के trigonometric ratios के उपर दोस्तों, जैसे हमारे को question दिया हुआ है कि 5, 10 alpha equals to 4 show that 5 sin alpha minus 3 cos alpha upon 5 sin alpha plus 2 cos alpha equals to 1 by 6 दोस्तों, यहां हम जैसे कि मैंने अपने पिछले वीडियो में numerical डाला था कि किसी theta की value हम triangle बना के बाकी angles find करके इसको solve करें उस तरीके से भी अगर आप solve करेंगे तो आपको answer मिल जाएगा लेकिन मैं एक दूसरे substitution method से नहीं करके value substitute नहीं करके मैं आपको दूसरे method से बता रहा हूँ कि हम इसको कैसे solve कर सकते हैं आईए दोस्तों हम LHS consider करते हैं left hand side हमारा इसमें सबसे पहले हम numerator और denominator दोनों को cos theta से कॉस अलफा से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास दोस्तों बच्चे का क्या फाइफ 10 alpha sin alpha upon cos alpha 10 alpha हुआ और यहां पर cos से cos alpha cancel हो जाएगा उसी प्रकार denominator में भी 5 10 alpha plus 2 और दोस्तों हमारे पास 10 alpha की अगर हम यहां से value find करें 10 alpha की value हमारी क्या हो जाएगी 4 upon 5 तो मैं पूट करते हैं दोस्तों 4 upon 5 इसकी value यहां 5 से 5 cancel 5 से 5 cancel तो हमारे पास क्या बचता है 4 minus 3 upon 4 plus 2 जिसकी value है 1 by 6 है न दोस्तों यह method easy अगर आप यहां value put करते तो यह शायद लंबा हो सकता था और हम यह हमारा आगया right hand side हमने proof कर दिया आईए एक दूसरा question देखते है इस question में हमको दिया है 10 theta plus 1 by 10 theta equals to 2 और हमको find करनी है value 10 square theta plus 1 plus 10 square theta दोस्तों आपने 9th में quadratic equations के शायद आपने इसे question solve किये हो जहां x plus 1 upon x की value दी रहती थी और हमको x square plus 1 by x square की value find करनी रहती थी उसी प्रकार हम भी इसी को solve करेंगे जैसे हमारे को इस question में given है 10 theta plus 1 upon 10 theta equals to 2 so हम क्या करेंगे squaring both sides तो यह हमको मिलेगा 10 square theta plus 1 upon 10 square theta plus 2 into 10 theta into 1 by 10 theta is equals to 2 का square तो यहां 10 theta से 10 theta cancel 10 square theta plus 1 by 10 square theta यह हुआ 4 और यह 2 को हम ले गए इधर तो इसकी value आई दोस्तो 2 यह था हमारे required answer आशा करता हूं कि यह video आपको helpful रहा होगा ऐसे ही मैं trigonometric ratios के कुछ और questions सेंसियार्टी के भी डालता रहूंगो इसलिए हमारे channel को like करें इस video को like करें हमारे channel को subscribe करें और bell icon जरूर दबाएं जिससे आपको आगे की videos के लिए notification मिल जाएंगे thank you